रजादव.com के आशीश केलकर जोड़े हैं आशीश स्वागत है आपका सबसे पहले निफ्टी पर कॉल 10,440 कस्तर थोड़ासा कंसॉलिडेशन फेज लग रहा है कल भी हमने देखा था शुरुआत में बाजार थोड़ा उपर नीचे हुआ उसके बाद एक अच्छी तेजी द है क्या आप भी बाइंग के मौके देख रहे हैं या फे थोड़ा और करेक्शन आने वाला है तो मैं मानता हूं कि बहुत ही अच्छा सपोर्ट लेवल बन चुका है दस अजार चार्सो तो ओरल मोमेंटम अगर मैं देखता हूं मेडियम तर्म चार्ट भी देखता हूं तो करिदरी करने की सला होगी स्टापलाग दस अजार चार्सो के निचे याने दस अजार तीन सो अस्टी का मैं रेक्वेंट करूंगा और आज ये जो ट्रीडिंग सेशन में हो सकता है कि हम निफ्टी को दस अजार पांसो को चूते हैं देख पाएं ओके तो यहां पर अभी पॉजिटिव है आशीश का व्यू उन्हें लगता है लोर लेवल्स पर बाइंग ही करनी चाहिए 10,400 का एक स्ट्रॉंग सपोर्ट देख रहे हैं भारतिये बाजार में बैंक निफ्टी वहाँ पर क्या कॉल है एक तिहाई प्रतिश्यत का दबाग यहां दिकाई दे रहा है यहां पर भी लगता है बाई करके चलना चाहिए और क्या आपको इस वक्त PSU बैंक्स जादा पसंदा रहे हैं कंपेर टू प्राइविट बैंक्स पहले बैंक निफ्टी के बारे में बात करते हैं तो वहीं पे भी जैसे निफ्टी का रुजान है वहीं पे वैसा ही रुजान मैं बैंक निफ्टी के ऊपर देख रहा हूँ अगर Bank Nifty का weekly chart देख से तो एक ascending triangle pattern को, pattern formation को break off मिला है कि जो बहुत ही bullish implication सकता है तो फिलाल मैं मेरा view bullish ही रखना चाहूँगा 25,400 का एक level है जो बहुत ही important होगा मेरे लिए उसके नीचे मैं stop loss रखूँगा और मैं मानता हूँ कि अगरे तीन या चार ट्रेणिंग सेशन में हम बैंक 50 को 25,750 को छूटे वे देख पाएंगे मैं नीजी बैंक जो है उनमें ज़्यादा preference दूँगा जैसे कि ये इस बैंक है इंडिसिंट बैंक है उसको मैं ज़्यादा विटेज दूँगा इनमें सब में एक स्टॉक है जो मेरे डार पर है वो है टीसिएस का दिनम चार्ट देखते है तो अच्छा खासा वाल्यूम के साथ ये स्टॉक उपर जाने की कोशिश कर रहा है तो मेरी खरेदारी करने की यहाँ पर सला होगी स्टॉक लोज के तोर पर 2690 है और मैं मानता हूँ कि अगले 15 दिन में करीबं 29 तो का टार्गेट ये स्टॉक हम देख सकते हैं ओके स्टॉक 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 मूव की बात करते हैं आज एक फार्मर स्पेस का काउंटर जो की फोकस पे है वो है अचाहिए इस वक्त ऐस्ट्राजेनका में क्या लगता है अभी खरीदने के मौके हैं अभी देखते हैं तो करीबं 1220 के लेवल पर ये स्टॉक टेड करता हुआ दिखे दे रहा है जिस तरह का फॉरमेशन हमने इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखा है तो डिफिनिट्ली मैं आपर रिक्मेंड करूँगा कि बाय करना चाहिए इसके लिए जो स्टॉपलोस में रिक्मेंड करूँगा थोड़ा डीप डाउन होगा 1160 का होना चाहिए ये स्टॉपलोस जो मैं रिक्मेंड कर लाँ हो वीकली जोजिंग बिस्स पर देखना ने मेरिल लिंच ने एक नई रिपोर्ट निकाली है वो इनिशेट कर रहे हैं इस पर कावरेज वित अबाय रेटिंग 330 का टारगेट वो देख रहे हैं आशीच आपको क्या लगता है एन बी सी सी में क्या करना चाहिए अगर ट्रेडिंग के लिए मैं रेकमेंड नहीं करूँगा लेकिन पूजिशनल अगर ट्रेड लेना है तो डेफिनेट्ली मेरी तरफ से येस होगा स्टॉप लोस के तरपर 279 का स्टॉप लोस लगाना चाहिए और लच्श जो होगा वोगा 298 एक बार आपकी कॉल लेना चाहूंगे PSU बैंकिंग स्पेस पे इंडिन बैंक, बैंक ऑफ इंडिया, IDBI बैंक, प्राइविट बैंक, यूनियन बैंक यहाँ पर अगर आप देखें तो दबाव जादा हैं सारे ही बैंकिंग काउंटर्स पे इंडिन बैंक यहाँ पर नतीजे अच्छे आए थे, उसके साथ-साथ इन में यह एक उन कम्तियों में से हैं, उन बैंक्स में से हैं, जहाँ पर जो ट्रेडिट आफ टेक है, वो बहतर देखने को मिला है आज जबाव है, क्या यह मौका है खरीदने का, क्या करना चाहिए है, टर्नराउंड दिखरा है क्या स्टॉक में? 15-420 के लक्ष इस पर्टिक्लर स्टॉक में दिखाई दे सकते हैं, तो यहाँ पर दिखरीद आरिक करने का यह देतरीन मौका है, रिस्टॉ डेवाट रेशो भी अच्छा है, स्टॉप लोज के तौर पर 359 का स्टॉप लोजिन बेसिस पर लगना चाहिए, 415 का पहला अगे बात करते हैं, हमारे साथ किरंजाधर.com के आशीश केलकर जुड़े हुए है, आशीश आईसी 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 बैंक पर एक बार कॉल ले लेती हूँ, इस पर करीब 0.66% नीचे है, 313-314 के आसपास बना हुआ है, इस स्टॉक पर इस वक्त आपकी क्या राय है? अगर मैं इसका देखता हूँ, तो इसमें करेक्शन एक्सपेक्टेड है, लेकिन इस करेक्शन में मैं चार्ड के उपर से ये मान सकता हूँ, कि करीबन 305 के नीचे ये स्टॉक आईईली आना नहीं चाहिए, 305 का बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, तो जब तर 305 के उपर है जैसे ये स्टॉक 320 के उपर निकलेगा, एक फ्रेश ब्रेक आउट होगा, और उस केस में इसका जो लक्स रहेगा, वो रहेगा करीबन 362 का, तो मैं मानता हूँ कि अभी थरेदारी करने की सलाह होगी, इस डिस्टॉर्य और रिशो बेतरीन है, 305-320 एक रेंज है, उसके उ बर निकलता है, तो बेतरीन प्रोदर्शन और दिखने को मिली सकता है, आउके, तो ये सलाह है ICICI BANK पर लेकिना आपको खबर एक बार बाद बता देते है, ICICI Securities, जो कि ICICI Bank का एक ब्रोक्र जाम है, उसकी हिस्सेदारी बेचने का फैसला लिया है ICICI BANK के बोर्ड ने, चल गातार यहां पर मोमेंटम बना हुआ है, आज भी आप ग्रिफाइट पे 5% के आसपास की तेजी देख रहे हैं, आशीश अच्छी खासी तेजी, मल्टी पोल्ड जम्प इन दोनों स्टॉक्स में आ चुका है पिछले एक साल में, अब क्या करना चाहिए? अब क्या जिए यहां पर थोड़ा कॉसेश पर रखना चाहिए, क्योंकि जिस तरह का रैली हमने इस टॉक्स में देखा है, इसने कही भी करेक्शन मोड दिखाया नहीं है, इसमें जब जब करेक्शन हुआ है, तो सिर्फ टाइगन करेक्शन हुआ है, प्राइस करेक्शन नही हुआ है, तो ऐसे लेवल पे नहीं खरीदारे करने के सला तो डेफिनेटली मेरी नहीं होगी, जिनके पास ये स्टॉक है, मैं उनको ये सला देता हूँ कि 50% स्टॉक्स बेचके इसमें प्राफिट बुक करना चाहिए, और 50% जो शेर्स उनके बाद बचेंगे, उसके लिए ट्रेलिंग स्टॉक्स का बेटर इन्ट यूज़ करके प्राफिट को और ट्रेलिंग कर सकते हैं